So what's up guys, इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो तीन इजी स्टेप्स के बारे में जिसको फॉलो करके अपने muscle building प्रोसेस को फास्ट कर सकते हो। सो, इस वीडियो को एंड तक देखना। I don't think कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी डाउट रहेगा muscle building से रिलेटेड। सो स्टार्ट करते हैं स्टेप नंबर वन से। रुक जाओ, बहुत हो गया हँसी मजाक, अब थोड़ा सा सीरियस हो जाते हैं। आप यूट्यूब में सर्च करोगे how to build muscle तो हजारों वीडियोस आ जाएगी। आजकल हर कोई Fitness Coach बन रहा है और सब चीख चीख के यही बोल रहे हैं कि वर्कआउट कीजिए, जिम जाके वेट उठाइए और प्रोटीन रिच डाइट लीजिए जिससे आपकी बॉडी बन जाएगी। बट क्या इतना इनफ है? The answer is no. आपका जो muscle building रेट है वो कहीं ना कहीं आपके पूरे लाइफस्टाइल पे डिपेंड करता है और बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स भी हैं जो कि आपके muscle building गोल को नेगेटिवली अफेक्ट कर रहे हैं, बट हम उनमें ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ वर्कआउट और डाइट के पीछे लगे हुए हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीजों के बारे में डीपली जानेंगे। अब हम बात करते हैं आपके वर्कआउट पे। आप जिम जा रहे हो, बहुत अच्छी बात है, बट आप जिम जाके कुछ भी कर रहे हो ये अच्छी बात नहीं है। मैं मोस्टली लोगों को देखा हूं कि वो जिम जाते हैं और अपने मूड के अकॉर्डिंग वर्कआउट करते हैं। जैसे कि आज उनको चेस्ट हिट करना था और कल उनको कुछ और हिट करना था, बट कल उनका मूड नहीं हुआ तो वो फिर से चेस्ट हिट कर लिए, जिससे क्या हुआ कि आपका जो चेस्ट का मसल है उसको रिकवरी का टाइम ही नहीं मिला। आपके मसल का एवरेज रिकवरी टाइम होता है 24 to 48 hours depending on your muscle group intensity and most important your nutrition. So आपको ऐसा नहीं करना है, आपका एक प्रॉपर वर्कआउट शेड्यूल होना चाहिए जिसमें आपको रिकवरी फेज का भी ध्यान रखना है। सपोज जैसे आज आप चेस्ट हिट किए तो आपको अपना अगला चेस्ट डे मिनिमम दो दिन बाद ही रखना है ताकि उसको एक प्रॉपर रिकवरी का टाइम मिले। मींस आपको अपनी वर्कआउट की फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम करनी पड़ेगी। बट अगर आप बिगनर हो, इससे पहले कभी आप जिम नहीं गए, आप फर्स्ट टाइम जिम जा रहे हो, तो आपको एक्साइटेड होकर डायरेक्ट वेट ट्रेनिंग पे जंप नहीं करना है, आपको मोबिलिटी एक्सरसाइज पे ज्यादा फोकस करना है, जैसे warm up, dynamic stretching, prep and rehearsal movement. And उसके बाद मैं प्रिफर करूंगा कि आप सर्किट ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉलो करें। मींस आपको वीक में सिर्फ और सिर्फ तीन दिन वेट ट्रेनिंग करनी है, बाकी दिन आप एडिशनल कुछ भी कर सकते हैं जैसे cardio, stretching, yoga and all. हम बात करते हैं आपके डाइट के बारे में। अगर आप अपने डाइट पे प्रोटीन पे फोकस कर रहे हो तो वो सही है, बट आप सिर्फ प्रोटीन पे फोकस कर रहे हो तो वो गलत है। आपको अपने डाइट में मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को बैलेंस करके चलना है। Second thing is food selection. अगर हम बात करें प्रोटीन की तो मैगी भी हमको प्रोटीन देता है। मैगी पर 100 ग्राम 10 ग्राम ऑफ प्रोटीन देता है अप्रोक्सीमेटली। तो क्या वो प्रोटीन का गुड सोर्स है? The answer is no. हमारे पास और भी बेटर ऑप्शंस हैं जैसे कि chicken breast, eggs and fish.
अब हम अपने सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप के ऊपर आते हैं, जो कि है रेस्ट। आपका कोई भी फिटनेस गोल हो, चाहे वो muscle building हो, चाहे वो फैट लॉस हो, चाहे वो स्ट्रेंथ गेन हो, चाहे इंड्योरेंस क्यों ना हो, चाहे जनरल फिटनेस क्यों ना हो, अगर आप अपने बॉडी को रेस्ट नहीं दोगे तो आप इनमें से कोई भी फिटनेस गोल अचीव नहीं कर पाओगे। मेरे पास ऐसे बहुत से केसेस हैं जिसमें मैंने देखा है कि लोग अपने वर्कआउट में हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, अपने डाइट पे हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, बट उनको फिर भी रिजल्ट नहीं मिल रहा। क्यों? क्योंकि वो अपने बॉडी को रेस्ट नहीं दे रहे हैं, मीन्स अपने बॉडी को रिकवरी का टाइम नहीं दे रहे हैं। जब हम वर्कआउट करते हैं तब हमारी बॉडी की जो मसल्स है वो माइक्रोट्रोमा होता है उसमें, मीन्स आपकी जो मसल्स है उसका ब्रेकडाउन होता है और उसकी रिकवरी के लिए हमको चाहिए होती है रेस्ट। और रेस्ट हमको कब मिलेगा? जब हम सोएंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप अपनी बॉडी को मिनिमम सेवन टू एट आवर्स की स्लीप जरूर दें, जिससे आपको रिकवरी का टाइम मिलेगा और आपका जो मसल का ग्रोथ है वो प्रॉपर वे से हो पाएगा। अब हम बात करेंगे उन फैक्टर्स के बारे में जो कि हमारे muscle building प्रोसेस को नेगेटिवली अफेक्ट करते हैं। क्या है वो फैक्टर्स, आइए जानते हैं। फैक्टर नंबर वन, स्ट्रेस। अगर आप कोई भी फिटनेस गोल प्लान कर रहे हो, चाहे वो आपका muscle building हो, फैट लॉस हो या फिर जनरल फिटनेस क्यों ना हो, अगर आप इन फिटनेस गोल्स को अचीव करना चाहते हो तो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है आपका स्ट्रेस। क्योंकि जब आप स्ट्रेस लेते हो तो आपके बॉडी में कॉर्टिसोल हार्मोन इंक्रीज हो जाता है और वो इनडायरेक्टली हमारे ग्लाइकोजिनोलिसिस प्रोसेस को एक्टिवेट कर देता है, जो कि एक कैटाबॉलिक प्रोसेस है, जो कि हमारे मसल से एनर्जी लेना स्टार्ट कर देता है, जिससे हमारा मसल मास कम होने लग जाता है। Factor number two, alcohol consumption. अगर आप बहुत ज्यादा मात्रा में अल्कोहल कंज्यूम करते हो तो वो आपका मसल प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करेगा, मींस उसको रोकेगा, जिससे आपका मसल ग्रोथ भी रुक जाएगा। फैक्टर नंबर थ्री, ओवर ट्रेनिंग। आप जिम जा रहे हो, वर्कआउट कर रहे हो, अच्छी बात है, बट आपको ओवर नहीं करना है, ओवर ट्रेनिंग नहीं करनी है। मैं अपने पहले भी वीडियोस में क्लियर कर चुका हूं कि लोग ये सोचते हैं कि ज्यादा ट्रेनिंग मतलब ज्यादा रिजल्ट, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये फालतू कंसेप्ट है। Factor number four, not doing warm up before your workout. अब जैसे कि वर्ड से क्लियर है, वार्म अप मींस अपने बॉडी के टेम्परेचर को एक सर्टेन लेवल पे राइज करना, जिससे क्या होगा कि हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बढ़ जाएगा, मीन जो ब्लड प्रेशर है वो बढ़ जाएगा, जिससे हमको पंप भी अच्छा आएगा और हमारी बॉडी जो है वो इंजरी से भी बची रहेगी। Factor number five, your age. अगर हम मेल्स की बात करें तो हमारे अंदर एक हार्मोन होता है जिसको हम बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन, जो कि एक एनाबॉलिक हार्मोन होता है और muscle building में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। But after the age of thirty इसका जो सीक्रेशन लेवल होता है वो बहुत ड्रॉप होने लग जाता है, जिसके कारण वो हमारे मसल ग्रोथ में भी कहीं ना कहीं अफेक्ट करता है। फैक्टर नंबर सिक्स, हाइड्रेशन।
ये इसके आर्टिकल में ये प्रूफ हो चुका है कि अगर आप अपने आप को हाइड्रेट नहीं रखोगे तो ये आपके मसल ग्रोथ को भी अफेक्ट करेगा। तो आपको ये मेक श्योर करना है कि आप पानी जरूर पिएं और अपने आप को हाइड्रेट रखें। सो ये थी हमारी muscle building के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो। होप आप लोग को पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई होगी तो लाइक जरूर करना। और इसके रिलेटेड कोई भी डाउट होगा तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या तो फिर आप सोशल मीडिया में भी आके मुझसे पूछ सकते हैं। लिंक मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में है। और भी ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.